RameshBanwari, इन्होंने कहा है कि उनके ज्योतिषियों ने कहा था कि उनके बहन की शादी 4 साल बाद होगी और 4 साल बाद ही उनकी शादी हुई, तो इस बारे में आपका क्या कहना है? देखिए, कोई भी भविष्य एक बार सच होने के बाद में उसको सच मानना यही एक अनसाइंटिफिक तरीका है। जैसा कोई स्त्री गर्भवती है, मुझे कुछ मालूम नहीं कि उसके गर्भ में क्या है, और मैंने कह दिया कि उसको लड़का होगा, और आप चिल्लाते आए कि आपने कह दिया था लड़का हुआ, सही में लड़का हुआ उसको, आपका भविष्य 100% सही है, ऐसी ये बात हो गई। इसलिए जिस ज्योतिषी ने ये कहा कि आपके बहन की शादी 4 साल बाद होगी और उस पर आपका विश्वास बैठा, उसी ज्योतिषी के पास आप जाइए। आपके आसपास में किसी जवान लड़के की मृत्यु हुई होगी, उसकी सही कुंडली 100% सही कुंडली लेकर जाइए। कोई उसके उम्र के आसपास की कोई लड़की है, उसको खुद को साथ में ले जाइए और कहिए कि इसकी पत्रिका आई है, इसके साथ में शादी करनी है कि नहीं करनी है। अभी आपका तो विश्वास है कि आपका ज्योतिषी 100% सही करने वाला है, क्योंकि आपके बहन के बारे में कहा था 100% सही हुआ था। अभी वो इस पत्रिका के बारे में और इस लड़की जो साथ में है उसकी भी पत्रिका साथ में है, इसके बारे में क्या कहता है सुनिए, उसको रिकॉर्ड कीजिए और मुझे बताइए, तब आपको पता चलेगा कि इसमें कितना सही है कितना सही नहीं है। मैं अगर 10 स्त्रियों को कहता हूं कि तुमको लड़का होगा, तो ये 10 में से 5 स्त्रियों के बारे में मेरी जो भविष्यवाणी है वो सही रहने की गुंजाइश है, क्योंकि स्त्री को आइदर लड़का होता है या लड़की होती है। हो सकता है कि 10 में से 5 स्त्रियों को लड़का होगा, या फिर 6 स्त्रियों को लड़का होगा, या फिर 7 स्त्रियों को लड़का होगा, या फिर कम से कम 3 स्त्रियों को लड़का होगा। तो मेरी भविष्यवाणी 3 स्त्रियों से लेकर 7 स्त्रियों तक सच रह सकती है। तो इसका मतलब मुझे भविष्य आता है क्या? ये लॉ ऑफ प्रोबेबिलिटी है। उसके बारे में विस्तार से मैं आपसे बाद में बात करूंगा, कल बात करूंगा। तो ये लॉ ऑफ प्रोबेबिलिटी के आधार पर यह सब भविष्य का ढकोसला चलता है। दूसरा इसमें यह भी होता है, मेरे पिताजी के बारे में ये हो चुका। मेरे पिताजी बहुत विश्वास रखते थे भविष्य पर। मेरी 2 बहनों की शादी होने की थी और पिताजी को कहा था कि बड़ी बहन के लिए उत्तर की दिशा से लड़का आएगा।
उत्तर की दिशा के साथ में इसका शादी होगी। तो मेरे पिताजी जब भी कोई प्रपोजल आता था बाकी दिशाओं से तो उसको तरफ ध्यान ही नहीं देते थे। तो आखिरी में उत्तर दिशा के ही प्रपोजल के साथ में शादी हुई, क्योंकि ज्योतिष ने कहा था कि उत्तर की दिशा से जो प्रपोजल आएगा वहीं पर आपकी शादी होने वाली है। बाकी दिशा के प्रपोजल को अगर एंटरटेन ही नहीं किया, ट्राई नहीं किया, तो उत्तर की दिशा में ही शादी होगी। तो कहने का मतलब ऐसा है कि ज्योतिष जो कहते हैं उस पर अगर हमारी बहुत श्रद्धा है, विश्वास है, तो हमारा चॉइस डिटरमाइन होता है। हम उसी ढंग से बर्ताव करते हैं ताकि वो भविष्य सही हो। इसको चॉइस डिटरमाइन होना कहते हैं। तो ये भी परिणाम हम पर होता है। इस कारण भी कुछ भविष्य सच उस ढंग से निकलते हैं, लेकिन इन टोटलिटी ये भविष्य का कभी भी जो लॉ प्रोबेबिलिटी है, जैसा मैंने लड़की या लड़का होगा इस ढंग की भविष्यवाणी कहने के बाद में जो प्रतिशत होगा उससे कभी ज़्यादा सच नहीं होता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।